गैस आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप लोग अपने GTA San Andreas गेम को convert कर सकते हो GTA 5 में और ऐसा करने के लिए आप लोग mods का use करने वाले हैं तो आज की इस वीडियो में आपको काफी सरे mods के बारे हैं बताने वाला हूँ जिनका use करके आप लोग अपने GTA San Andreas गेम को GTA 5 में convert कर सकते हो वैल सबसे पहले तो मैं आपको सारे mods के बारे मैं detail में बता दूँगा कि क्या मैं mods यूज करने वाला हूँ देर मैं आपको इन mods की जो installation वो भी बता दूँगा ताकि आप लोग भी अपने गेम में mods को install कर पाओ तो वीडियो में के बढ़ने सपहले अगर आपने वीडियो को पते लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सबस्क्राइब कर लेना ऐसी amazing gaming videos देखने के लिए तो अभी जार time waste नहीं करते हैं वीडियो को start करते हैं तो सबसे पहले तो मैं start करता हूँ सारे mods को feature करना जो कि आज की इस वीडियो में मैं use करने वाला हूँ तो GTA San Andreas game को GTA 5 में convert करने के लिए जो हम लोग पहला mod use करने वाले हैं इसका नाम है basic mod तो basic mod को हम लोग use करते हैं ताकि हमारे game में जो mods की compatibility है वो enable हो जाए and then हम लोग अपने game में किसी mod को easily install कर सकते हैं तो basic mods में काफी सारे mods आते हैं बट आपको उन सारे mods को download नहीं करना मैंने सारी basic mods की file को combine करके single file create कर दिया है जिसको आप लोग सीथ अपने game में install कर सकते हो तो basic mods को एक बार आप लोग अपने game में install कर लेते हो अब हम लोग start करते हैं main mods को अपने game में install करना तो GT7 इस game को GT5 में convert करने के लिए सबसे बहुत हम लोग game के graphics को convert कर देते हैं तो हमारे game के graphics को enhance करने के लिए और एक realistic वारा look देने के लिए हम लोग एक graphics mod use करने वाले हैं और जो graphics mod में आज की इस वीडियो में use करने वाला हूँ इस करना में Diatax 3.0 वैल ये one of the best graphics mod है इस graphics mod के जो graphics से वो काफी ज़ादा realistic है और आपको game को काफी ज़ादा realistic है बना देगा अब जैसे हैं आप लोग अपने game में graphics mod को install कर लोगे आपका game already काफी ज़ादा अच्छा हो जाएगा बट अब टाइम है हमारे game के textures को change करनेगा तो हमारे game में different type of textures होते हैं like building textures, road textures and plant and trees textures इन सबको हम लोग change कर देते हैं सबसे परले मैंने game में जो building and road के textures उसको change कर दिया है इसकलिए मैंने GT5 texture spec use किया है इस mod के use हमारे game में all over जो building, roads and billboards के textures हैं वो GT5 के add हो जाते हैं और इस mod को install करने के बाद हमारे game काफी सही लग रहा है तो मैंने game में behind space of realities 5 star mod use किया है इस mod के use हमारे game में जो GT5 game की vegetation है वो add हो जाती है आप लोग अभी game में जो plants हैं जो trees हैं उनकी जो textures हैं को notice कर सकते हो ये काफी जादा realistic लग रहे हैं So graphics mod and textures को install करने के बाद हमारे game already काफी जादा सही लग रहा है बट अब time है हमारे game में और भी अच्छे-चे mods को install करने का तो मैंने game में GT5 pets mod use किया है इस mod के उसे हमारे game में जो NPC and जो pets होते हैं उनकी जो skin हो चेंज हो जाती है और जैसे हम लोग इस mod को install करते हैं हमारे game काफी जादा सही लगता है क्योंकि GT5 game को जो pedestrians वगेर हैं वो हमको एक अलगी feel देते हैं देन मैंने game में blood on skin mod use किया है इस mod को install करने के बाद अगर आपके उपर कोई भी shoot करता है तो आपके screen पर जो blood का effect है वो आजाता है आप लोग notice कर सकते हो और यह काफी जादा सही लग रहा है देन मैंने game में pick up on the grounds mod use किया है अपसे आप लोग किसी भी game में NPC को kill करते हो तो उसके पास जो भी चीजें होती है लाइक उसकी जो money होती है उसके पास जो भी weapon होता है वो ground पर कुछ इस तरीके से appear होता है और यह देखने में काफी जादा सही लगता है और यह feature GT5 से ही लिया गया है इसकी बाद मैंने game में regular physics mod use किया है इस mod की उसे हमारे game में जो existing physics है वो totally change हो जाती है और काफी जादा realistic जो physics है वो game में add हो जाती है और अब आप लोग किसी भी NPC को अपनी card से hit करते हो तो ऐसे में उसकी जो physics है वो totally change हो चुकी आप लोग देख सकते हो और यह mod हमारे game को काफी जादा modern feel देता है दन मैंने game में वी groove street mod यूज़ किया है इस mod की उसे जो GT5 game की groove street है वो GT5 game में add हो जाती है दन मैंने game की जो existing HUD है उसको भी change करती है और इसके लिए मैंने GT5 HUD mod यूज़ किया है अब हमारे game में जो GT5 game की HUD है वो add हो जाती है और पुरानी HUD इतनी अच्छी नहीं लगती थी बढ़ GT5 game की HUD एक अले की feel देती है दन हमारे game में जो weapons है उनको भी मैंने change कर दिया है और इसके लिए मैंने next time remaster weapons mod यूज़ किया है अब हमारे game में जितनी वी weapons है उसकी skin change हो जाती है और काफी सारे new latest weapons भी add हो जाती है इसके बाद हमारे game में जितनी वी vehicles है उनको भी change करना दो बनता है तो इसके लिए मैंने GT5 vehicles pack mod यूज़ किया है और इस mod को यूज़ करने के बाद हमारे game में जितनी वी vehicles है उनको replace करके GT5 game के जितनी वी vehicles है वो add कर दिये जाते है और ये भी काफी जाद अच्छे लगते है तो अब तक मैंने game में काफी सारे mods इंस्टॉल कर दिये है बट हमारे game में एक चीज़ missing लगती है आप लोग roads वगएर को notice कर सकते हैं ये काफी जादा खाली खाली लगते हैं तो इसके लिए मैंने project props mod यूज़ किया है इस mod का use करने के बाद हमारे game में जो roads है और जो streets वगएर होती हैं उनके उपर काफी सारे new props item एड़ हो जाते हैं आप लोग game में जो empty dust bins होते हैं और जो garbage bags होते हैं वो सब notice कर सकते हो और ये game में काफी जादा realistic feel दे देती हैं दन मैंने game में GT5 UI mod यूज़ किया है इस mod का use करने के बाद GT5 game के जो characters वगे रहे हैं वो sendaries game में add हो जाते हैं और आप लोग even character switching के जो features इसको भी use कर सकते हो आप लोग एक character से दूसरे character view पर easily switch कर सकते हो और ये mod भी काफी जादा GT5 वाला feel दे देता है इसके बाद मैंने game में एक last mod use किया है जिसका नाम है RZL trainer अब ये एक trainer mod है और इस mod को install करने के बाद आपके game में काफी सरे new features add हो जाते हैं आप लोग इस mod का use करके अपने game में काफी सारी चीज़र कर सकते हो जैसे कि आप लोग game का time वगेरा को change कर सकते हो game का जो weather इसको change कर सकते हो game में new vehicles को spawn कर सकते हो then game के अंदर अपनी skin वगेरा को change कर सकते हो अपनी health वगेरा को finite कर सकते हो ऐसे काफी सारे benefits होते हैं इस trainer mod के आप लोग खुद से इसको use कर सकते हो अभी मैं आपको जिदी mods के बारें बता है इन सारे mods के use करके आप लोग अपने GDSMDS game को GD5 में convert कर सकते हो बट इन सारे mods को अपने game में कैसे install करना है वो मैं आपको बतायता हूँ तो इन mods की जो installation है बहुत ही जादे easy है उसके लिए आपको क्या करना है आपको इस single file को download करना है इसकी link आपको नीचे description box में मिल जाएगी और file को download करने की बाद सबसे पर आपको इसका extract करना है तो मैं इसको इसको फोल्टर के अंदर extract कर लिता हूँ और जैसी extract हो जाएगी आपको इस folder मिल जाएगा इस folder को आपको उपन करना है और आपको इसके इंदर काफी सारी files देखने को मिल जाएगी यह पर जितनी ही files आपको select करना और यहाँ से copy करना और अपने GDSN इस game folder के अंदर आके सारी files को paste कर देना और आपके सामने replace का भी option आजएगा सारी files को replace कर देना और बस single click में आपको जो mod वो install हो चुका है बस आपको इतना ही करना था और अब टाइब में मारे game को start करनेगा तो मैं फटा-फट से अपने game के launcher से अपने game को start कर लिता हूँ तो finally मारे game start हो चुका है और आप लोग देख सकते हो game काफी जाता सही लग रहा है game starting से लेका ending तक totally change हो चुका है और इस तरीकी से आप लोग अपने game को totally change कर सकते हो तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लिस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को में सब्सक्राइब कर लेना ऐसी amazing gaming videos देखने के लिए सो मैं मिलूगा अपसे नेक्स वीडियो में तब तक लिए थैंक्स वर वाचिंग